नमस्कार, मैं आपका Nirankar VERMA और प्रश्नोत्तर श्रृंखला के अंतर्गत राज्य व्यवस्था के एक और प्रश्न पर हम लोग व्याख्या करेंगे। आइए प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न दिया हुआ है, भारत एक अर्धसंघात्मक व्यवस्था वाला राज्य है। ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि जो भारत है, यानी इंडिया है, उसमें अर्धसंघात्मक यानी सेमी फेडरलिज्म पाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट है, भारत में प्रतिनिधि मूलक लोकतांत्रिक व्यवस्था अपनाई गई है। तो प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र यानी रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की बात कर रहा है। वहीं पर तीसरा स्टेटमेंट है, अध्यक्षीय व्यवस्था के अंतर्गत कार्यपालिका और विधायिका में विलगाव होता है, यानी कि जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम जहां होता है वहां पर कार्यपालिका और विधायिका के बीच में एक विलगाव होता है, तनाव की कंडीशन होती है। वही चौथा स्टेटमेंट दिया है, अध्यक्षीय व्यवस्था में नाम मात्र का प्रमुख एवं वास्तविक प्रमुख एक ही होता है। अब ये चार कथन हैं और कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, यानी कि रॉन्ग स्टेटमेंट को आपको ढूंढना है और सही उत्तर का चयन करना है। तो आइए हम एक एक कथन की व्याख्या करते हैं। देखो ध्यान से, पहला कह रहा है अर्धसंघात्मक व्यवस्था है। तो ध्यान दीजिए, दो व्यवस्थाएं हैं। भौगोलिक दृष्टि से अगर देखा जाए तो एक व्यवस्था है संघात्मक व्यवस्था, आप जान चुके हो, और एक होता है एकात्मक व्यवस्था, यानी कि फेडरल सिस्टम और यूनिटरी सिस्टम। अगर हम बात करें संघात्मक व्यवस्था की तो इसका अगुआ या अग्रणी देश यूएसए है। वहीं पर हम अगर एकात्मक व्यवस्था की बात करें तो इसका अग्रणी देश ब्रिटेन दिखाई देगा आपको। बट इंडिया इन दोनों के बीच में, यानी कि अगर भारत में हम देखें तो भारत में क्या है, अर्धसंघ की बात कही जाती है, अर्ध संघात्मक व्यवस्था यहाँ पर देखने को मिलेगी। आप ध्यान दीजिएगा कैसे, यह इसलिए है क्योंकि इंडिया में पहले हम क्या करेंगे, मान लेंगे कि इसमें संघात्मक व्यवस्था ली गई है और संघात्मक व्यवस्था के साथ कुछ एकात्मक लक्षण को, एकात्मक लक्षणों को मिलाया गया। अब वो कौन-कौन से हो सकते हैं, जैसे आप देखो संघात्मक ढांचा तो आप समझ रहे हो कि संघात्मक व्यवस्था तो ली गई इंडिया में, लेकिन कनाडा के बेस पर ली गई, यानी कि आप देखोगे यहाँ पर राज्य कमजोर है बट केंद्र शक्तिशाली है, यानी विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ का कॉन्सेप्ट है, बट यूएसए में क्या है, अविनाशी राज्यों का अविनाशी संघ है। तो ध्यान दीजिएगा हमारे यहाँ संघात्मक व्यवस्था ही ली गई है। दोहरी व्यवस्थाएं हैं, राज्यों की भी अपनी विधायिका है, अपनी कार्यपालिका है, ऐसे केंद्र की अपनी कार्यपालिका है, विधायिका है। तो यानी संघात्मक ढांचा दिख तो रहा है बट इसमें कुछ एकात्मक लक्षणों को मिलाया गया है। जैसे आप देखिए इकहरी नागरिकता मिलाया गया, इकहरी निर्वाचन व्यवस्था, निर्वाचन व्यवस्था यानी भारत का जो निर्वाचन आयोग होगा वो राज्यों का चुनाव भी कराएगा। इसी प्रकार से इकहरी लेखा परीक्षा, इसी प्रकार से एक और व्यवस्था आप लिख सकते हो आपातकाल, इमरजेंसी। ये सब क्या है, ये सब एकात्मक ढांचे से लिया गया है, यानी कि संघात्मक व्यवस्था के साथ एकात्मक लक्षणों को मिलाया गया है। तो यह स्टेटमेंट भी किसका है, आप कहेंगे बी आर अंबेडकर साहब का यह स्टेटमेंट है कि भारत में संघात्मक व्यवस्था के साथ एकात्मक लक्षण मिलाया गया है। साथ ही साथ अंबेडकर साहब यह भी कहते हैं कि भारतीय संविधान को संघात्मक ढांचे में या उसके तंग ढांचे में फिट नहीं किया जा सकता है, यह भी उनका कथन है। इसी प्रकार से भारत एक अर्धसंघीय व्यवस्था है, यह किसका कथन है, तो आप कहेंगे केसी वेयर का है। इस बात को आपको याद रखना है। तो <clears throat> आप देख रहे हैं संघात्मक व्यवस्था के साथ इकहरी व्यवस्थाओं को भी मिलाया गया है, यानी भारत एक अर्धसंघात्मक व्यवस्था वाला देश है। तो इस प्रकार से यह स्टेटमेंट क्या हो जाता है, सही है। अब दूसरी बात कर रहा है भारत में प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र यानी कि रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की बात कही गई है। तो ध्यान दीजिए, अगर हम बात करें लोकतंत्र की, तो लोकतंत्र में हालांकि लोकतंत्र नहीं पढ़ रहे हैं, आप समझिएगा यहाँ पर प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र क्या होता है। यानी कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में दो व्यवस्थाएं हो सकती हैं, एक हो सकता है प्रत्यक्ष और एक होता है अप्रत्यक्ष। यानी कि लोकतंत्र से आशय क्या समझते हैं, शॉर्ट टर्म में अगर एक लाइन में कहें तो जनता का शासन, पब्लिक का शासन ही लोकतंत्र कहलाता है। अब ध्यान दीजिए, पब्लिक शासन कैसे करेगी, एक होता है प्रत्यक्ष शासन करे, एक होता है अप्रत्यक्ष शासन करे। तो प्रत्यक्ष शासन के एग्जाम्पल के तौर पे हम स्विट्जरलैंड को ले सकते हैं। वहाँ पर पार्लियामेंट है ज़रूर, बट जनता को बहुत ज़्यादा पावर है, वहाँ पर सारे काम जनता ही करती है। जैसे अगर देश में कोई कानून बनना है तो उसका जो आरंभण होगा, जो प्रारंभ किया, किया जाना होगा, वह जनता ही पहल करेगी। इसी प्रकार से वहाँ पर रेफरेंडम की व्यवस्था है। रेफरेंडम यानी कि देश के भीतर अगर कोई भी बात जाननी हो या जनता का मत लेना हो, या हम कह सकते हैं कि आ, किसी पे आपको एक सर्वे कराना हो, तो उसको राष्ट्रीय महत्व के जो मुद्दे होते हैं उस पर रेफरेंडम कराया जाता है, जनमत संग्रह। इसी प्रकार से अगर वैदेशिक मामलों में जनता की राय लेनी है तो प्लेबसाइट करवाया जाता है। तो और साथ ही साथ वहाँ पर रिकॉल सिस्टम भी लगाया गया है, यानी कि अगर हमारा प्रतिनिधि अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो उसको हम वापस भी बुला सकते हैं। यानी जनता को वहाँ पर बहुत ज़्यादा पावर है, इसलिए हम कह सकते हैं कि स्विट्ज़रलैंड में जनता का शासन प्रत्यक्षता होता है। बट भारत जैसे देशों में जहाँ पर इतना बड़ा भौगोलिक एरिया है, साथ ही साथ पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, संसाधन इतने अधिक नहीं है, तो वहाँ पर प्रत्यक्ष शासन के बजाय अप्रत्यक्ष शासन की व्यवस्था की गई है और इसी को कहते हैं प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र। अब देखिए ध्यान से क्या होता है प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र क्या होता है, ध्यान समझिएगा इसको। होता क्या है स्पेशली, मान लो कि यहाँ पर जनता है, पब्लिक है। पब्लिक क्या करती है, अपने प्रतिनिधियों को चुनती है, प्रतिनिधि को चुनती है। अब प्रतिनिधि क्या होता है, अगर हम स्टेट में बात करें तो वह विधायक को चुनती है, समझ गए, एमएलए को चुनती है। वहीं पर अगर सेंट्रल लेवल पर देखा जाए तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी एमपी का चुनाव करती है। तो वह अपने प्रतिनिधि को अपने में से चुन लेती है और चुनने के बाद ये प्रतिनिधि क्या करते हैं, सरकार बनाते हैं। तो अब देखिए सरकार कैसे बनाएंगे, जनता ने प्रतिनिधि को चुना और ये प्रतिनिधि क्या होते हैं, किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी से होंगे, यानी राजनीतिक दल से होते हैं। और जो राजनीतिक दल अल्पमत में होगा, यानी अल्पमत, ध्यान दीजिएगा अल्पमत में, वह क्या होगा, विपक्ष में बैठेगा। और जो पार्टी बहुमत में होगी वो क्या करेगी, वो सरकार बनाएगी।
वो सरकार बनाएगी। मतलब यहाँ पर क्या है, जनता ने प्रतिनिधि को चुना और प्रतिनिधि ने सरकार बनाया, यानी कि प्रतिनिधि जो होता है वह सरकार और जनता के बीच में एक कड़ी का काम करता है, चेन का काम करता है। इसलिए हम कहते हैं कि हमारे यहाँ कैसा शासन है, तो हम कहेंगे हमारे यहाँ प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र की व्यवस्था की गई है, यानी अप्रत्यक्ष लोकतंत्र की बात कही जाती है। वहीं पर अगर हम तीसरे स्टेटमेंट को देखें तो कह रहा है अध्यक्षीय व्यवस्था के अंतर्गत कार्यपालिका और विधायिका में विलगाव देखने को मिलता है। अब इसमें इसका क्या मतलब है, ध्यान दीजिए। जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम होता है, जैसे कि यूएसए है, जैसे ब्रिटेन में क्या है, संसदीय व्यवस्था है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है, बट यूएसए में क्या है, अध्यक्षीय व्यवस्था है। तो अध्यक्षीय व्यवस्था में क्या होता है, इसमें जो राष्ट्रपति होता है वही कॉन्स्टिट्यूशनल हेड भी होता है देश का, और वही नाम मात्र का भी होता है। जैसे संसदीय व्यवस्था में क्या होता है कि राष्ट्रपति हो गया तो वो नाम मात्र का हो गया, जो मंत्रिपरिषद की सलाह से कार्य करेगा। बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, यानी कि हम बात करेंगे नाम मात्र और वास्तविक दोनों ही एक ही व्यक्ति होता है, दोनों प्रमुख एक ही व्यक्ति, दोनों ही एक ही व्यक्ति होगा। अब साथ ही साथ ध्यान दीजिएगा कि जो अध्यक्षीय व्यवस्था होती है इसमें कार्यपालिका और विधायिका के बीच में एक विलगाव की स्थिति बनती है, यानी तनाव की स्थिति होती है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो अध्यक्षीय व्यवस्था होती है इसमें जो कार्यपालिका होती है, कार्यपालिका या आप इसको कह सकते हैं मंत्रिपरिषद, यह जो लोग होते हैं यह विधायिका से नहीं होते। जैसे संसदीय व्यवस्था में क्या होता है, जैसे अपने इंडिया में आप देखिए संसदीय व्यवस्था है, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर मंत्री बनने के लिए लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य होना अनिवार्य है, नहीं भी है तो छः माह के भीतर सदस्यता लेनी ही लेनी है, यानी लोकसभा राज्यसभा के सदस्य ही मंत्री बन सकते हैं। बट यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर क्या है, कोई भी व्यक्ति मंत्री बन सकता है। राष्ट्रपति का चुनाव देखो कैसे होता है, जैसे मान लो यहाँ पर ये जनता होती है, जनता चुनती है किसको, मीडिएटर, मीडिएटर को चुनती है। और कितने मीडिएटर? छः सौ सैंतीस मीडिएटर को चुनाव करती है। अब ये मीडिएटर क्या करते हैं? ये चुन लेते हैं प्रेसिडेंट को, राष्ट्रपति को चुन लेते हैं और इसके बाद ये मीडिएटर खत्म हो जाते हैं। अपने यहाँ क्या होते हैं? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, लोकसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं जो पाँच साल तक बने रहते हैं और उन्हीं में से मंत्री बनते हैं। बट यहाँ पर ऐसा नहीं है। अब राष्ट्रपति का संबंध किससे हो गया? जनता से हो गया। <clears throat> मतलब ये है <clears throat> कि अध्यक्षीय व्यवस्था में कहा जाता है कि राष्ट्रपति का चुनाव सीधे जनता से ही होता है। हालांकि ये मीडिएटर चुने जाते हैं, लेकिन ये मीडिएटर बस केवल चुन करके राष्ट्रपति खत्म कर दिए जाते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो कांग्रेस है, कांग्रेस यानी कि वहाँ की पार्लियामेंट जो है, संसद जो है, उसको आप कांग्रेस कहोगे। इसमें दो सभा होती है, एक होती है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव और दूसरा होता है सीनेट। अब ये दो सभा है, जैसे ये सीनेट क्या है, राज्यसभा के जैसा होता है, और ये प्रतिनिधि सभा होती है। ये अलग व्यक्ति होते हैं, यानी इन मीडिएटर से इसका लेना देना कुछ नहीं है, ये कांग्रेस के मेंबर हैं। तो अब इसी को हम विधायिका कह सकते हैं वहाँ की। तो इस विधायिका से मंत्री नहीं बनाए जा सकते, यानी कि मंत्री परिषद और विधायिका के मेंबर अलग-अलग होते हैं, जबकि संसदीय व्यवस्था में ऐसा नहीं होता है, विधायिका के सदस्य ही कार्यपालिका के सदस्य बनते हैं। तो आप संसदीय व्यवस्था में अगर देखें तो विधायिका और कार्यपालिका में संबंध मधुर होते हैं, बट अध्यक्षीय व्यवस्था में विधायिका और कार्यपालिका में संबंध मधुर नहीं होते हैं, क्योंकि जो ये मंत्री परिषद होती है यह विधायिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है, यानी कि वह जवाबदेह नहीं है। आप संसदीय व्यवस्था में देखेंगे तो क्या दिखाई देगा कि मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, अगर बहुमत खत्म तो मंत्री परिषद खत्म, इसलिए वहाँ पर संबंध मधुर देखने को मिलेंगे। बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, ये रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है विधायिका के प्रति, इसलिए विधायिका और कार्यपालिका में हमेशा तनाव की स्थिति बनती बनी रहती है। अब ये भी हो सकता है कि ऐसी स्थिति में तो राष्ट्रपति बहुत बड़ा तानाशाह बन सकता है, क्योंकि उसके ऊपर कोई कोई नियंत्रण ही नहीं है। बट ऐसा नहीं है, ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि इन व्यवस्थाओं में यहाँ पर एक चेक एंड बैलेंस रूल लाया गया है। कैसा रूल है? चेक एंड बैलेंस का, यानी राष्ट्रपति अपनी मर्जी से युद्ध, समझौता, ये सारी निर्णय ले सकता है, खुद से ले सकता है, बट बाद में उसको कांग्रेस से पास कराना पड़ेगा, अनुमति लेनी पड़ेगी। तो ये बात ध्यान रखिएगा, यहाँ नाम मात्र का वास्तविक प्रमुख एक ही होता है, प्रेसिडेंट। और यहाँ पर विधायिका और कार्यपालिका में संबंध खराब क्यों होते हैं? वह इसलिए होते हैं क्योंकि विधायिका के सदस्य कार्यपालिका के सदस्य नहीं होते हैं और कार्यपालिका विधायिका के प्रति रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, इसलिए इसमें तनाव की स्थिति भी बनी रहती है। अब ध्यान दीजिएगा, एक एक स्टेटमेंट को आप वेरीफाई कर लो और ध्यान से देखो। भारत एक अर्धसंघात्मक व्यवस्था वाला राज्य है, यह स्टेटमेंट पूरी तरह से सही है। दूसरा क्या है, भारत में प्रतिनिधि मूलक लोकतांत्रिक व्यवस्था पाई जाती है, यह भी क्या है, सही है। तीसरा है, अध्यक्षीय व्यवस्था के अंतर्गत कार्यपालिका और विधायिका में विलगाव की स्थिति होती है, यह भी क्या है, सही है। वही कह रहा है अध्यक्षीय व्यवस्था में नाम मात्र का प्रमुख एवं वास्तविक प्रमुख दोनों ही एक ही होता है, यह भी कथन सही है। इस प्रकार से अगर इसमें असत्य कथन ढूंढने जाएंगे तो कोई भी कथन असत्य नहीं है, इसलिए आपका उत्तर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से कोई भी नहीं।